So welcome to Academio of friends. दोस्तों, हम यहाँ पे वन वीडियो वन टॉपिक में आज लेके आ गए हैं आपके बीच बेरोजगार Unemployment. Unemployment किसे कहते हैं, बेरोजगार किसे कहते हैं। तो बेसिकली हम इस टॉपिक को लेके आ गए हैं आज आपके बीच और आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाने वाले हैं कि बेरोजगार किसे कहते हैं, जो कि आपके आने वाली एग्जाम जिसमें भी जीएस पूछे जाते होंगे, चाहे वो खासकर पीसीएस के लिए हो, आईएएस के लिए हो, एसआई के लिए हो, एसएससी के लिए हो, टेट, सुपर टेट, जो चीज़ में भी आपकी ये पूछी जाती होगी वो सारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि कार्यकारी जनसंख्या क्या होती है, वर्किंग पॉपुलेशन क्या होती है। ठीक है, सबसे पहले हम इसको अच्छे से समझते हैं। ऐसे व्यक्ति जो 15 से 64 वर्ष की आयु के हों, स्वस्थ हों, कार्य करने की क्षमता रखते हों, उसे कहते हैं वर्किंग पॉपुलेशन। फिर से समझिए, ऐसे व्यक्ति जो 15 से 64 वर्ष की आयु के बीच के हों, स्वस्थ हों, मतलब कोई भी उनके अंदर रोग ना हो, कार्य करने की क्षमता रखते हों, उसे कहते हैं हम लोग वर्किंग पॉपुलेशन। फिर आते हैं हम लोग नीचे, ऐसे व्यक्ति जो 15 से 64 वर्ष की आयु के हों, स्वस्थ हों, कार्य करने की इच्छा रखते हों और योग्यता भी रखते हों, उसे कहते हैं लेबर फोर्स। ठीक है, अब हम यहाँ पे देखते हैं कि लेबर फोर्स और वर्किंग पॉपुलेशन में क्या अंतर है। तो लेबर फोर्स में यही अंतर है कि कार्य करने की इच्छा रखते हो और योग्यता रखते हो। वर्किंग पॉपुलेशन में कार्य करने की क्षमता रखते हो सिर्फ, मतलब पढ़े हों चाहे ना पढ़े हों, बस कार्य करने की क्षमता रखते हो तो वो आ गए वर्किंग पॉपुलेशन में। और लेबर फोर्स में कार्य करने की इच्छा भी रखते हों और उनके पास योग्यता भी है, तो उसे कहेंगे लेबर फोर्स। ठीक है, अब हम बात करते हैं स्वैच्छिक बेरोजगार। स्वैच्छिक बेरोजगार किसे कहते हैं? तो स्वैच्छिक बेरोजगार हम लोग इसे कहते हैं कार्यकारी जनसंख्या माइनस लेबर फोर्स। मतलब कि वर्किंग पॉपुलेशन में से हम लोग लेबर फोर्स को हटा दें तो आ जाएगी स्वैच्छिक बेरोजगारी। ठीक है, स्वैच्छिक बेरोजगार जो हैं आ जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं कार्यबल किसे कहते हैं। वर्क फोर्स, श्रम बल के अंतर्गत आने वाला वह व्यक्ति जिसे रोजगार प्राप्त हो चुका है, ठीक है, उसे कहते हैं हम लोग कार्यबल। तो फिर यहाँ पे निकल के आता है बेरोजगार is equal to labour force minus work force. मतलब लेबर फोर्स में से हम लोग वर्क फोर्स को निकाल दें तो हम लोग क्या आ जाएगा बेरोजगार। लेबर फोर्स कौन है? लेबर फोर्स जिनके अंदर इच्छा है और योग्यता है, तो उसे कहेंगे हम लोग labour force minus work force हटा देंगे तो आ जाएगा बेरोजगार। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे कुछ देखते हैं, ठीक है। कार्यबल के अंतर्गत आने वाला वह व्यक्ति जो न्यूनतम वेतन पर भी कार्य प्राप्त न हो उसे कहेंगे बेरोजगार, ठीक है। देखिए, ऐसा व्यक्ति जो सबसे न्यूनतम वेतन पे भी काम करने के लिए तैयार हो बट उसे काम न मिल रहा हो, तब उसे कहेंगे बेरोजगार। जब किसी देश में कार्य करने वाली जनशक्ति अधिक हो, काम करने के लिए राजी होते हुए भी मजदूर पर कार्य नहीं मिलता है, जो मजदूर होते हैं उनको कार्य नहीं मिलता है, ऐसी अवस्था को बेरोजगार कहते हैं। मतलब ऐसा देश जहाँ पे कार्य करने वाले लोग ज़्यादा हों और कार्य करने वाले चाहते हैं कि हम कार्य करें बट वहाँ पे कार्य मिल नहीं रहा है कम मजदूरी पे भी, तो ऐसी अवस्था को कहेंगे बेरोजगारी, Unemployment, ठीक है। अब बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है? तो बेरोजगारी यहाँ पे छः प्रकार की होती है। खुली बेरोजगारी, अल्प बेरोजगारी, घर्षण जनित बेरोजगारी, चक्रीय बेरोजगारी, शिक्षित बेरोजगारी और प्रक्षेत्र बेरोजगारी, ठीक है। चलिए हम एक एक चीज, एक एक को अच्छे से देख लेते हैं। खुली बेरोजगारी किसे कहते हैं, ठीक है। बेरोजगारी के अंतर्गत, ठीक है, I am sorry कुछ यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, सॉरी, यहाँ पे श्रम बल कर लेंगे। श्रम बल के अंतर्गत आने वाले वह व्यक्ति जिसे न्यूनतम वेतन पर भी कार्य प्राप्त न हो तो उसे कहेंगे खुली बेरोजगारी। मीन्स कोई इंसान है जो कम से कम वेतन पर भी कार्य करने के लिए तैयार है बट उसे कार्य न मिल रहा हो तो उसे कहेंगे खुली बेरोजगारी, जो नॉर्मल हम लोग बात करते हैं। अल्प बेरोजगारी किसे कहेंगे? श्रम बल के अंतर्गत आने वाला वह व्यक्ति जिस जि, जिसे अपनी क्षमता के अनुसार कार्य न मिलता हो, मतलब ऐसा व्यक्ति जो बीटेक किया हो बट कर रहा हो कोई नरेगा वरेगा में काम, उसे कहेंगे अल्प बेरोजगारी, ठीक है। मतलब उसके क्षमता के अनुसार उसे कार्य नहीं मिला। घर्षण जनित बेरोजगारी, वह व्यक्ति जो एक रोजगार छोड़ के दूसरे रोजगार के बीच में, बीच का अंतराल, जैसे कोई इंसान है यूपीएसआई क्रैक कर लिया बट उसका सपना है आईएएस क्रैक करने का, प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू सब क्रैक कर लिया और उसके बीच की जो अंतराल होगी उसे कहेंगे घर्षण जनित बेरोजगारी, ठीक है। फिर आते हैं हम लोग चक्रीय बेरोजगारी। चक्रीय बेरोजगारी बाजार अर्थव्यवस्था के अंतर्गत तेजी व मंदी के आने वाली बेरोजगारी, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई बिजनेसमैन है, बाजार चढ़ा तो काफ़ी पैसे आ गए, बाजार डाउन हुआ तो कम पैसे आ गए, तो उसी को कहेंगे चक्रीय बेरोजगारी, ठीक है। शिक्षित बेरोजगारी, दोषपूर्ण दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत तकनीकी कुशलता के कारण बेरोजगारी। मीन्स कोई बच्चा है जो बीटेक तो कर लिया बट उसके अंदर ज्ञान नहीं है, वहाँ पे गया तो कुछ कर नहीं पाया, उसे निकाल दिया गया, ऐसे जो इंसान होते हैं उनको कहते हैं शिक्षित बेरोजगारी, ठीक है। प्रक्षेत्र बेरोजगारी, प्रक्षेत्र बेरोजगारी किसे कहते हैं? श्रमिक कार्य में रोजगारी तो होता है बट उत्पादन नहीं होता। जैसे कि एक बीघा जमीन है, पांच भाई है, पांचों मिल के पांचों मिलके क्या कर रहे हैं, पांचों मिलके अनाज तो पैदा कर रहे हैं, बट उससे कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है, प्रॉफिट जीरो है, तो उसी को कहेंगे प्रक्षेत्र बेरोजगारी, ठीक है। अर्थशास्त्री का मानना है कि किसी भी अच्छी अर्थव्यवस्था में चार परसेंट से अधिक की बेरोजगारी नहीं होनी चाहिए। मीन्स अर्थशास्त्री का मानना है कि कोई भी अगर अच्छी अर्थव्यवस्था तो वहाँ पे चार परसेंट से अधिक की बेरोजगारी ठीक नहीं होती है। देश में बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है, शिक्षित बेरोजगारी की संख्या करोड़ों में है। आप देख ही रहे होंगे कि दिल्ली, इलाहाबाद, बनारस, कानपुर ऐसे जो, जो जहाँ पे शिक्षा के केंद्र हैं, ऐसे शहरों में देख रहे हैं कितने पढ़े लिखे लोग पढ़े हुए हैं बट बेरोजगार हैं। तो ऐसी शिक्षित बेरोजगारी की संख्या करोड़ों में है, ठीक है। सरकार, सॉरी यहाँ पे जो है सरकार होना चाहिए, ठीक है। सरकार अकेले अकेले ही सारे रोजगार पैदा नहीं कर सकती है। इसके लिए अधिनियम की भावना बढ़ाने के लिए स्टैंडअप और स्टार्टअप इंडिया और मुद्दा परियोजना पर अमल किया जा रहा है, ठीक है। फिर भी वर्तमान में सरकार के पास बेहद सीमित अवसर हैं, ठीक है। मीन्स कहने का मतलब ये है यहाँ पे कि सरकार प्राइवेटाइजेशन को आगे बढ़ावा दे रही है, जिससे कि आगे चल के ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो रोजगार मिल सके, ठीक है। दोस्तों ये थी वन वीडियो वन टॉपिक जिसमें हम लोगों ने आज Unemployment को कवर किया। Unemployment किसे कहते हैं, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि वर्किंग पॉपुलेशन, वर्किंग पॉपुलेशन पंद्रह से चौंसठ साल के बीच के आय वाले वह व्यक्ति जो स्वस्थ हों, कार्य करने की क्षमता रखते हों, उन्हें कहेंगे वर्किंग पॉपुलेशन। पंद्रह से चौंसठ वर्ष के आयु के बीच के जो स्वस्थ हों, कार्य करने की इच्छा रखते हैं और योग्यता भी रखते हैं, उनको कहेंगे लेबर फोर्स। स्वैच्छिक बेरोजगार किसे कहेंगे, कार्यकारी जनसंख्या में से लेबर फोर्स को हटा देंगे तो स्वैच्छिक बेरोजगारी आ जाएगी। कार्यबल किसे कहेंगे, श्रम बल के अंतर्गत आने वाला वह व्यक्ति जिसे रोजगार प्राप्त हो चुका है उसे कहेंगे कार्यबल। तो बेरोजगार is equal to labour force minus work force, तो बेरोजगार आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे कार्यबल के अंतर्गत आने वाला वह व्यक्ति जिसे न्यूनतम वेतन पर भी कार्य प्राप्त न हो उसी को कहेंगे बेरोजगार, ठीक है। जब किसी देश में कार्य करने वाली जनशक्ति अधिक हो बट न्यूनतम वेतन पर भी कार्य न मिल रहा हो, उसी को ऐसी जो अवस्था होती है उसी को कहेंगे बेरोजगारी, Unemployment. बेरोजगारी कितने प्रकार की होती है? खुली बेरोजगारी, अल्प बेरोजगारी, घर्षण जनित बेरोजगारी, चक्रीय बेरोजगारी, शिक्षित बेरोजगारी, प्रक्षेत्र बेरोजगारी। टोटल छः प्रकार के बेरोजगारी होते हैं जिनको कि हमने अच्छी तरीके से समझाया, ठीक है। तो ये थी दोस्तों वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर दीजिए एक बड़ा सा लाइक, चैनल पे नए हैं तो चैनल को शेयर करके कर दीजिए सब्सक्राइब यार, ठीक है। और इसी तरीके की वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। चलिए मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।